नमस्कार दोस्तों अब मैं आपको ये दो कलर का खुबसूरत सा डोर्मीट बनाना बताने जा रही हूं इसको मैंने 32 बनाया है आपको मेरा डोर्मीट अच्छा लगे तो अपलाइक करें सब्काइब करें सेयर करें अब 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 लाइकन जरूर दबाएए इससे मेरा एगली उता लेंगे और धागा ऐसे गुमा के लेंगे सभी फंदों को हम इस सभी फंदों को में उल्टा उल्टा भी नहीं है कर दो कि कर दागा, जो को हम में उल्टा भी नहीं है झाल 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 तो यह एक सीदी और एक उल्टी सलाई बिन ली अब हम यह पहला फंद फिर उतारेंगे और धागय से चिनेंगे में तीम फंदे बिन लेंगे यह दिखे इस तरह से एक फंद आपने उतारा है तीन बिनेंगे तो यह हमारे दो एक दो तीन प्रबॉफबॉबंब अब हम यहां पर अपना दूसरा कलर लगाएंगे तो यह मैं यहां पर ग्रीन कलर लगा रहे हैं यह देखे इस तरह से और इस थागी को ऐसे करके कि अब यह उल्टा उल्टा बिनेंगे फंदों को सभी फंदों को यहां यहां यह सारे फंदे उल्टे अब यह दिखे हमने इस चार फंदे परपल से भीकना जाएं और अब दो फंदे छोड़े एस्बार दो फंदे तो मेरे यह पेचार फंदे चूड़ गे और धागा भी से घुमा के चयव además दालेंगें और यह देखिए हम सीधी साइड में यह आगे सीधी साइड में पूरा यह देखिए इसी तरह से हम यह ग्रीन कलर से पूरा उल्टा उल्टा बिनेंगे यह दिखें सारे फंदों को इसी तरह से हम यहां तक उल्टा उल्टा भी नहीं है और यह दिखें हमने ग्रीन वाले पूरे फंदे यह से दी साइड में उल्टे-उल्टे मिले है अब इस धागे को पीछे करेंगे इस तरह भांगे को और इसको हम ऐसे लाएंगे यह इस तरह से क्रॉस में और यह चार फंदे हमारे इनको हम परपल से बिनेंगे तो यह दिखें यह हमने चार फंदे परपल से बिन लिए यह हमारी सीधी सलाई हर बार इसी तरह से बनाई जाएगे अब हम फिर से उल्टी साइड में आगे यह दिखें इस तरह से पहला फंदा उतार लेंगे और यह परपल के हैं चार फंदे यह एक फंदा हमने उतार लिया और तीन हम बिन मेलेंगे। यह देखिए हैं, यह उल्ठी साइड में हैं. इस सीधी साइड में चारूपंदे बिनते हैं। इनाइस तोख्ती में जाए 9 में जाम पहऑना इस ताद में एक छाव पांदे की एक सिरा स्थी का बिनेगे। यह उल्टा-ख़थी में स्थी के बनाएंगे। अब ये दिखे हमने ग्रीम वाले फंदे बिल ले अब दो फंदे हम फिर से छोड़ देंगे उसबन ये हमारे चार फंदे परपर के छुटे दो फंदे हम ग्रीम के छोड़ देंगे और धागा यहीं से घुमा के फिर हम ये सीधी साइड आ जाएंगे और सीधी साइड में ये हम पुरे फंदे फिर की ये से देंगे जैसे मैं पिछ़्ती वाल दिखाए था तो ये देखे इस तारे से हम यह ग्रीन के सारे फंदे हम ग्रीन से बिन लेंगे पूरे ऐसे सीधी सलाई में जो जैसा कलार है वसे बनाना यह दिखे इस तरह से हम पूरी लाइन यहां तक बिनेंगे ग्रीन से और यह दिखे हमने ग्रीन के इस सारे फंदे हमने ग्रीन वाले यह सीधी सलाई में उल्टे उल्टे बिन लिए अब इस धागे को ऐसे करेंगे और इसको हम यह परपल वाले को ऐसे करके आंगे लाएंगे क्रोस में यहां हमें धागा फसाना जरूरता नहीं तो यहां पर हमार सिद्धी सलाई हमें हर बार ऐसी वनाने है कि एसे एसपे है अब हम फिर से ज़ी को पर यह इसे ज़ी भी mãoले पिर दी अब कि यहाπिम और इसे सेंदों बहलना है कि हीं की सीरी далon fur अब ये देखिए ग्रीन के हमने सारे फंदे बिन दिए अब दो फंदे हम फिर से छोड़ देंगे यहाँ पे बिन भीन धागा आँगे और ये सीधी सलाई पूरी ऐसे भना के कम्प्लेट करेंगे ग्रीन वाले ग्रीन से और परपल वाले परपल से अब ये देखिए हमने सीधी सलाई पूरी ऐसे बना ली ग्रीन वाले फंदे ग्रीन से और ये अब हम परपल वाले फंदे परपल कलर से बिन लेंगे ये देखिए इस तरह से हमने ये सीधा साइड पूरा बिन के कम्प्लेट किया अब हम फिर से उल्टी साइड आगे पहला फ पंदे हम इसी तरह से उल्टा उल्टा बनाएंगे। अब यह दिखिए इन चुट देए अब दो फंदे हम फीर से छोड़ देंगे दागा यहीं से घुमाके फिर सीदी साइब इसी तरह से हम हर सलाई में सीदी सलाई पूरी ऐसे ही बनाएंगे जैसी है वैसी उल्टी साइड में फिर दो फंदे छोड़ेंगे सीदी सलाइ पूरी आसा ही कमप्लीट करेंगे फिर दो दो फंदे छोड़ते हुए इसी तरह से हम ४ूरे फंदे छोड़ देंगे जैसे मी ये हर सालाइ में और ये देखें सीदी सलाइ ये हमें पूरे ऐसी बनाने है वेसे हमें खुछ नहीं करना नहीं ग्रीण वाले फंदे पूरे ग्रेंड से विनने हैं और अल्ठी साइड में अके चार फंदे यह पर पुरे पिने के विन वी गुदे। गुब c Feri मैं जो दो करके अब घ्री कि ग्रीम की 4 फन्दे cuando you pickie किस तरसा करेंगे पहला फंद इस तरह से उतारींगे दागा आँगे चुछ ये तीन परपल के के बिनिगे एक दोिस ये थीम हमने परकव पंवबिदिये और इस की गोल ऑब आजे करेंगे फिर को ही ले foreign 1 थागे हम फिर छोड़ देंगे थागा यहां से गुमातव वापस अब यह सीदी चलाई अपल कलर से कि बेंड ले दिखिए फिर हम फिर आगे उल्टी साइब में तो अभी हमको यह दो फंदे ग्रीम के छोड़ने हैं पहला फंदा उतारें हैं धागांगे एक दू तीन यह तीन फंदा में उतारा तो अभी हमने यहां तक छोड़ दियें इस धागे को ऐसे करके और अब हम फिर से उल्टी साइड में आ गये यह देखिए इसी करके हमने दो दो करके पूरे फंदे यहां तक छोड़ दिये और यह परपल के चार फंदे बाकि इनको हम नहीं छोड़ेंगे अब हम अपनी बीज़ाइन को फिर से उससी तरह स्वापस लेंगे पहला यह पंदा उतारएंगे ये बिल देखे य से और ये दिखे एक है दो भी में चाहित कर को एक कार में आपने जैसे हमने दो दो फंदे करके हो थोड़े हैं अब उनी को हम ऐसे धा करेंगे और दो फंदे हम ग्रेन के gain डिन दे लिए इस फंदे केभी से लोप लगा देंगे है और इसको इसी में पिरोद दे रेंगे २ आप में ऐसे यह देखे स। itie the side में आगे और ये दो फंबे हमने जो न हे दो बिया हो स्टागा पीछे करेंगे कि इसलेंहे करेंगे यह दीखे इस तरह से अधाय सै और इसको ऐसे किच्टक यांगे लाएंगे यह दीख है कि इस तरह से इसलिए हमें इन फंदों को टाइट रखना भी जरूरी है क्योंकि यह जोड का फंदा है परला फंदा फिर उतारें धागांगे किए और यह तीम फंदे एक दो तीन यह तीन बिन लेंगे अब हम इस धागे को ऐसे फसाई ऐसे करेंगे और इसको टाइट करके और उस बार हमे हमेदा दो बिनी थे एक दो अब दो फंदे और बेना भीने लेंगे एक फंदा यह घंका है और ऐक पंदा प्र तो यह हम आ Alright करते हैं अभिहम्व 2-2 फंदे चोड़ते हो आंगी कटर बहते अब हम दो दो फंदे लेते हुए पीछे की तरप नीची की तरप जाएंगे अब यह देखे हम चार फंदे में पाच्वे सबदेख लगा धीव पीर कि दिया और हम शिदीशार फिर आ अगे ये चार हूं दें मुपक कि Sin squat करते ह्ने ये जागदि फिर आने टिनियां ना पीछे ये जीर त्रेल पंद्द हमारे परपल के ह हर बार रहें गे यह दिखे हमने चार फंदे इन विन दिए है यह फंदे हमारे चारी रहेंगे हर बार यह दख़ धागा आँगे फिर हम उल्टी साइड में फिर इस तरह से पहला फंदा उतारा तीम विनेंगे एक, दो, तीन, यह हमने 3 विन दुगे फिर इस धागे का ऐसे करके और यह ग्रीन वाले के इंवेज फंदे भीनेंगे उस बार ग्रीन के हमने 1,2,3,4 विन ने थें पाकषएंगे य्सी तरह से हम दो-दो फंदे लेते हुए अब हम नीचे की तरब बढ़ हहे हैं अब ये 6 फंदे पर हम ऐसे लूप लगादेंगे तो यहां ऐसे लूप लगाने से यहां पर हमारी जाली नहीं पढ़ती है एक सी रिजाइन आती है इसको इसी में पिरो देंगे और जो हमें 6 फंदे भी नेते उनहीं को भी नेंगे 1,2,3,4,5,6 धागा पीछे फिर हम इसी त और यह देखी इनको हम ऐसे उल्टा उल्टा बिनके कंप्रेट करेंगे, फिर से हम उल्टी साइड में लोगे, पहला फंदा उतारा भागांगे और यह 1 2 3, फंदे हमने बिन लिये, अब यह फंदा उताने से यह हमारी किनारी यह दिखी चयन जैसी बनती है जो एक दम किनारा टोरमेट में अच्छा लगता है किनारी सी बन जाती है एक बार जैसा जिसको ऐसे करेंगे और उस पार हमने 6 फंदे भी में थें आप दो फंदे हम हैर सलाई में बढ़ाते हुए नीची की तरब बढ़ें तो एक दो तीन च्यार पांच छै तो तुछ चै अब दो फंदे हम फिर भीना बुन लेंगे साथ और यह आठ यह दिखें फिर हम यह नव फंदे पर ऐसे लूप लगाएंगे और इसको इसी में पिरो दे सलाई पूरी एसी बनाएंप परमिल diff product करेंगे यह दिखें की फिरो कि यह स्व परमिल आठ चैटल यहां तक वह साथ गिरीन वाले-गी से परपल वाले परपल-भ वीड दिखें कre है पहला दांदा हम उतारेंगी दागांगे और यह तीन फंदे हम फिर से बिनेंगे तो इस चार फंदे हमारे फिर रहेंगे और इस धागे को ऐश्य करके और यह हम ग्रीन से फंदे Yakत safetyि अब दो-दो फंदे लेते हुए आप हम नीचे की तरफ बढ़ रहे हुए जी गी crispy इस तरह से माइं आएंक बार बदते हूं विदमannen दिखांगे यह І क्वह देखें पूरे फंदि मेंसे उल्टे उल्टे कשके भी लिए अब हम यह दो फंदे यह पे लूप लगाया है और दो यह दो फंदे हम हर बान इस तरह से हम दोदो फंदे लेते हुए नीची की तरफ बढ़ रहे हैं यह देखे इस तरह से यहाँ पर और इस फंदे को हम इस पर ऐसे लूप लगा देंगे और इसको बिनेगे ले और इससे यहाँ पर हम सीधी सलाई पूरी ऐसे ही बना के कंप्लेट करेंगे उल्टी साइब में फिर आएंगे फिर द आपागी हैं इनको भी हम लेंगे तो यह पाहला फंद यह देखे हम उताल लेंगे इत ओसाई छे ळीकाईंड से त्पायला फंदा यह दिखे इस तरह से धागा आँगे आर तीन वाप निक्यून आएफ किया अब यहतिस से करेंगे और यह यह दिखे इस तरह से हम तरह से इसी तरह से उल्टा-उल्टा बना के कम्प्लीट करेंगे यह दिखें सारे फंदों को हम इसी तरह से यहां तक बिन रहे हैं अब यह दिखें हमें सारी सलाई ग्रीन वाले सारे फंदे बिन दिए अब यह दो फंदे इनको भी हम लास्ट में लेंगे यह दिखें अभी हम दो-दो फंदे लेते हुए यहां तक पहुच रहे हैं अब यह हमारे चार फंदे परपल की हैं तो यह फंदे पर ऐसे हम लूप लगा दीगे और इसको इसी में पिरो देंगे ये दीखे इस तरह से को हम फिर से ये दिखे सीधी साइड में आगये है ये बेंदी的 दोगे सीधी साइड में है ऐसे करके ग्रीन वाले पूरे फेंदें ऊल्टे-उल्टे बिन लेंगे यह दिखिए सीधी सलाई में हमें सारे फंदे यह ग्रीन वाले ऐसे उल्टे उल्टे बनाके यहां तक ग्रीन वाले बनाने हैं फिर यह इसी तरह से यह परपल वाले परपल से बनाएंगे पूरा ऐसे बनाके कम्प्लीट करेंगे यह दिखिए हमें पूरे फंदे ग्रीन वाल बन के तयार हो रही है और अब हम ग्रीन के पूरे फंदे ले लिए अब ये दो हमारे चार फंदे परपल के हैं तो अब हम ये पहली फंदा उतारेंगे और ये पूरी लाइन ये दिखे इस तरह से अब हम ये ग्रीन वाले भी फंदे ये सारे फंदे ग्रीन वाले परपल से बिनुंगे इसको हुआरी ते एक जोड़ते हमें मिदागे हमेसा ठाइट रखना है ये तो अलगलंग सा रहेगा और यह देखे पीत hood हमें ऐसे सारे फंदों को परपल से के बिन के कम्प्लीट परना है अब यह देखिए हमने एक ड्रीन के सारे फंदे बिन लिए अब यह दो फंदे हम परपल के बिन लिए और एक फंदे पर हम फिर एसे गलूब लगा देंगे इसको इसी में पिरो देंगे यह हमें हर बार करना है तो यह हमारी यह डिजाइन पे जाली नहीं पड़ती और एक सी डिजाइन दिखती है यह दिखिए इस तरह से और फिर हम यह इस फंद इसको अगले फंदे को ऐसे पूरी लाइन हमें उल्टी-उल्टी बिन के कंप्लीट करना है यह दिखिए सभी फंदों को हमें यह यहां तक पूरा परपल से बिनना है अब यह दिखिए हमने पूरी लाइन ये परपल से बिननी अब हम फिर से उल्टी साइड में आजए हैं अभी हमारी यह दो फंदे लेने हैं तो यह पहला फंदा उतार लिया ठगांगे और ये दिखे हमारे ये 32 फंदे थे अब पूरे ये 32 फंदे हो जाएंगे ये दिखे एक फंदा आपने उतारा दो, तीन, चार, पाच, छै, साथ, आठ, नौ, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, शोला, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, ये दिखे हमारे फूरे टोटल 32 फंदे हो गए जो हमने यहां शुरू में डाले थे, अब ये उल्टी सलाई पूरी ऐसे उल्टा-उल्टा बना के कम्प्रीट करेंगे, तो ये दिखे पहला फंदा हम उतार लेंगे, इसको टाइट रखके अगले फंदे, सारे फंदे अब हम उल्टे-उल्टे बिन लेंगे, ये दिखे इस तरह से हम सभी फंदों को उल्टा-उल्टा बना के कम्प्लीट करेंगे, ये दिखे इस तरह से, यहां तक सभी उल्टे-उल्टे बिन लेंगे, ये दिखे हमने पूरी उल्टी सलाई बना के कम्प्लीट कर ली, अब ह इसी तरह से जैसे मैंने यहां पर भी बनाया था तो अब यह देखिए हम किस तरह से बनाएंगे यह पहला फंदा उतारेंगे तहां गांगे करेंगे और यह यह सारे फंदों को अभी हम उल्टा-उल्टा भीनेंगे इसी तरह से अभी जैसे हमने शुरू में बिना था तो मैं यह पूरी एक लाइन उल्टा-उल्टा बिनूगी परपल से यह दिखिए इस तरह से इस तरह से हम यह पूरी लाइन कंप्रेट और यह दिखिए हमने सारे फंदे परपल वाले बिन लिए और यह दो फंदे हम छोड़ देंगे धागा यहीं से गुमाके वापस जाएंगे और यह सीधी सलाई पूरी ऐसी उल्टी-उल्टी बनाके कंप्रेट करेंगे परपल से यह है हमारे यह दिखिए इसी तरह से हम सीधी लाइन पूरी उल्टा-उल्टा बनाके कंप्रेट करेंगे यहां तक अब यह दिखिए हमने सीधी सलाई पूरी बना लिए अब हम फिर से उल्टी साइड में आगे यह दिखिए पहला फंदा उतारा धागांगे कि आप तीन फंदे बिनेंगे एक 2 3 3 अमने परपल से बिने टो यह हमारे चार फंदे हो गए एक फंदा हमने उतारा था अब हम यहां पे ग्रीन कलर ड़ाएंगे यह दिखिए इस तरह से जैसे हमने अभी सुरू में नीचे लिया था अभी हमारी यह यहां से दूसरी कली बना रहे हैं ह अब ये दूसी लाइन ग्रीन कलर से बनाएंगे इस तरह से हम पूरा लाइन कम्प्रीट करेंगे इस तरह से अब ये देख हमने पूरी लाइन से माइन अब दो फंदे हम फिरसे चोड़ Maybe उस बार वह नहीं छोड़े थे दोफंदे इस बार दोफंदे तो इह मारे 4 पंदे परपल दब टाका यहीं से घुमाके अब यह सीधी साइड में पूरी ऐसे बनाएंगे गरीन वाले गरीन से और यह चार फंदे परपल का यह इसी तरह से हम पूरा बनाएंगे और यह इसी तरह से हम दूसरी कलिस्टाट करेंगे 2-2 फंदे छोड़ते हुए यहा तक छोड़ देंगे और चार फंदे हम नहीं छोड़ेंगे फिर दो दो फंदे लेते वे नीचे तक आएंगे और उसके बाद में ये फिर परपल वादी दो लाइने बनाएंगे और जब लास्ट में हम बनाएंगे तो ये परपल की एक लाइन से पूरा कंपलीट कर देंगे यहां तक क्योंकि दो ला मारा डूर्मेट बन के त्यार होगा आपको मेरा डूर्मेट कैसा लगा जरूर बताइए नमस्कार